हेलो, राधे राधे, स्वागत है आप सभी का आपके अपने Sunita Sharma चैनल पर। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। और आज है Rakshabandhan, तो Rakshabandhan की सभी भाइयों के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और बहुत तरक्की करो जीवन में, सभी भाई बहुत तरक्की करो और बहुत आगे बढ़ो और भगवान आपको बहुत लंबी उम्र दे, तो यही कामनाएं मेरी। और देखो सुबह का मेरा जो काम है वो ख़त्म हो चुका है और मैंने भी अपने लड्डू गोपाल जी के लिए राखी बांध दी है अभी। और मुझे भी वहाँ जाना है, लेकिन पहले ना यहाँ का जो वो काम है, प्रिया की जो राखी वगैरह है ना, वो बंधवा के जाऊँगी। बाकी मैंने खाना पीना सब कुछ तैयार कर लिया है, बिल्कुल पूजा भी हो गई है। जो कि खान वो जो हमारे यहाँ जवे बनते हैं ना, मीठे जवे बनते हैं, उनसे पूजा होती है। मीठे नहीं बनते उसके लिए तो फीके बनते हैं, लेकिन बाद में मैंने दूध डाल के ना मीठे बना दिए हैं सबके लिए, क्योंकि खाने के साथ में हो जाएंगे। और खाने में वही छोले चावल वो सब कुछ बनाया है मैंने, पूड़ी वगैरह, मतलब आटा लगा दिया, पूड़ी नहीं बनाई है अभी। तो सारा काम घर का भी हो चुका है मेरा। और बाकी इन्होंने बच्चों ने ना तैयारी कर रखी है, सब नहा लिए और लगे हुए हैं अपने उसमें कि राखी बंधवानी है। और इस बार ये अकेला ही राखी बंधवाएगा, कोई और नहीं है, प्रांशु है अकेला, और, और कोई राखी नहीं बंधवा रहा, मतलब है ही नहीं यहाँ पे, आए ही नहीं है तो। और सभी भाइयों के लिए वैसे इसने राखी भेज दी है, सभी के लिए पहुंच चुकी है राखी <laughs> इसकी। तो बाकी चलो पहले दिखाती हूँ आपको, खाना दिखाऊंगी क्या क्या बनाया है खाने में, और उसके बाद में ये बच्चों के राखी बंधवाती हूँ। और खाने में दिखाती हूँ आपको क्या क्या बनाया है मैंने। ये बनाया मैंने छोले, और जल्दी से तैयारी कर ली थी आज मैंने। और इधर बनाए चावल, और उसके साथ बनाया है ये रायता बूंदी का, ये भी बन चुका है। और इधर ये बनाए मीठे जवे, जो कि हमारे यहाँ ना इनसे पूजा होती है, जो मतलब ये दूध बिना दूध के होते हैं, उनसे पूजा होती है चावल, और उनसे पूजा जाता है, सोना पूजे जाते हैं हमारे घर पे। तो उसमें फिर बाद में मैंने दूध डाल के ना इनको अच्छे से बना दिया है, इलायची पाउडर वगैरह डाल के बनाया है, जो कि बहुत टेस्ट से सब लोग खा भी लेंगे इस बहाने से। और इधर मैंने आटा भी तैयार कर लिया है, आटा लगा के तैयार कर लिया है। और इधर कढ़ाई भी रख दी है कि जब जैसे जब भी बनाएंगे ना तभी मतलब पूड़ियाँ जब भी सिक जाएंगी। और बाकी खाना वाना सब कुछ तैयार हो ही चुका है। और इस बार बच्चों को ना बिल्कुल भी नहीं अच्छा लग रहा अकेले अकेले राखी बांधने में, क्योंकि सब लोग आते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है। इस बार ना छोटी वाली जो दीदी है ना हमारी, उन्होंने भी धोखा दे दिया <laughs> क्योंकि वो आने वाली थी लेकिन एक दिन पहले उन्होंने मना कर दिया कि मैं नहीं आ पाऊँगी, तबीयत ख़राब थी उनकी, तो इस वजह से वो नहीं आ पाई। और बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा बच्चों को ना, कह रहे हैं एकदम शांति शांति सी है कि अकेले राखी बांधो बस छुट्टी। सब लोग आते हैं ना तो चारों तरफ जब बैठ जाते हैं ना <laughs> सोफे पे जगह भी नहीं मिलती, वो अच्छा लगता है कि कोई कहीं बैठा है कोई कहीं बैठा है तो बहुत अच्छा लगता है। और इस बार बच्चों को बिल्कुल भी नहीं अच्छा लग रहा कि मम्मी बिल्कुल भी नहीं अच्छा लग रहा, खाली खाली लग रहा है। और ना कुछ मतलब कुछ खाना बनाने का मन करता है कि ज़्यादा कुछ खाना बनाओ या कुछ ऐसे ही हो जाता है, क्योंकि सब लोग आते हैं तो अच्छा भी लगता है कि भाई मन करता है ये भी बना लें वो भी बना लें सबके साथ में। और अकेले अकेले में कुछ भी मन नहीं लगता, क्योंकि त्यौहार ना सबके साथ ही अच्छे लगते हैं, सब होते हैं इकट्ठा तभी अच्छे लगते हैं। और इस बार एक एक दीदी ने तो मतलब राखी भिजवाई दी थी, लेकिन दूसरी दीदी की पक्का थी कि वो ज़रूर आएंगी, लेकिन वो भी नहीं आई। और इन दोनों की बच्चों की राखी हो गई है शांति से, मतलब राखी बांध दी, क्या करें अकेले अकेले। और देखो प्रांशु पैसे निकाल के ना उसको <laughs> खुद ही दे रहा है, वो मना कर रही थी कि रहने दे, और लेकिन क्या एक ले ले कि नहीं रख ले, अब दे रहा हूँ तो रख लो। <laughs> तो ऐसे ही होता है भाइयों का, बहन भाइयों का प्यार ना ऐसे ही अच्छा लगता है, लड़ते झगड़ते, क्योंकि बहन भाई जब तक लड़ाई ना हो तब तक प्यार नहीं होता उनमें, क्योंकि ज़रा ज़रा सी चीज़ पे होती है ना कि ये चीज़, और खाने पे इतनी होती है, छोटे बच्चों में तो बहुत ज़्यादा होती है कि ये तेरा ये मेरा, वो बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन यही प्यार होता है। हाँ जी, प्रिया राखी बन चुकी तेरे?
हाँ, मेरे सभी भाइयों को हैप्पी रक्षाबंधन, जो यहाँ पर नहीं है उनको भी, मतलब जो यहाँ पर नहीं है उन्हीं को <laughs> क्योंकि ये तो है ही यहाँ पे, तो सभी को हैप्पी रक्षाबंधन।
हैं?
और बस
राखी पहुंची कि नहीं पहुंची?
पता नहीं पहुंची कि नहीं पहुंची, भेज दी थी मैंने, ऑनलाइन करी थी, पर वो ऑनलाइन में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है टाइमिंग का, तो शायद पहुंच जाएगी या रह जो भी है शाम तक हो जाएगा शायद। तो मैंने कह दिया है फ़ोन करके कि कलावा बांध लेना।
हाँ।
<laughs>
हाँ, और वैसे जहाँ मतलब कहीं ऑनलाइन भी भेज दी है और जहाँ पे जा सकती थी वहाँ पहुँचा दी इसने जाके, तो सारा मतलब सबका हो गया है, लेकिन अजीब लग रहा है इस बार।
पर अच्छा नहीं लग रहा। और ज़रूर भाइयों को मतलब घर पर ज़रूर आना चाहिए राखी बंधवाने, और तो मुझे इस बात का दुख है थोड़ा सा कि मतलब आए नहीं, तो आना चाहिए, राखी बंधवाने ज़रूर आना चाहिए, क्योंकि साल में एक बार ये टाइम आता है, तो इस टाइम पे मतलब क्या कहते हैं, अपना कर्तव्य निभाना चाहिए, ज़रूर आना चाहिए मेरे हिसाब से तो, है ना, कि।
हाँ। हाँ। राखी। <laughs> हाँ।
और प्रांशु?
बिल्कुल ऐसे डिले नहीं करना चाहिए कि काम है या ये है, तो ये तो रक्षाबंधन है, सबका वो रहता है और साल में एक ही बार आता है, हर बार नहीं आता, मतलब हर ऐसा नहीं है कि डेली डेली आना है या कुछ है, तो ये एक दिन तो बिल्कुल भाइयों को अपनी बहनों के लिए निकालना चाहिए।
हाँ, और प्रांशु तुम बोलना चाहोगे अपनी बहन के बारे में?
और मेरा बड़ा भाई नहीं आ पाया किसी कारण, मुझे बहुत दुख है उसका कि वो भी होता तो अच्छे से सेलिब्रेट करते।
हाँ।
हाँ, थोड़ा और खुशी होती, अभी सिर्फ हम दोनों आए तो बस फिलहाल के लिए हैप्पी रक्षाबंधन सभी को।
बोलेगा कुछ अपनी बहन के बारे में?
मैं ये बोलना चाहूँगा कि अगर भाई नहीं आ पाते हैं, बिजी होते हैं, तो कभी-कभी बहनों को भी तो जाना चाहिए भाइयों के पास राखी बांधने।
हाँ।
अच्छा, लेकर भी तो भाई जाएंगे।
हाँ।
<laughs>
क्योंकि अभी तो भाई लेकर जाएंगे। हाँ।
हाँ, जाना
और क्या,
हाँ, लेकिन पता है ऐसे टाइम पे ना त्योहार पे बहुत ज़्यादा भीड़ होती है, तो इस वजह से ना थोड़ा सा वो भी रहता है, या तो पहले से चले जाओ तो सही रहता है, और उस दिन ज़्यादा भीड़ रहती है, भीड़ की वजह से अब
चाहिए।
पर भाइयों को आना चाहिए, जितने भी भाई मेरी ये वीडियो देखें वो भाइयों को आना चाहिए।
हाँ। हाँ पक्का इस बार है, अगली बार।
हम्म।
अभी तो दौज भी आएगी।
हम्म, फिर दौज पे भी
हाँ हाँ, दौज पे आना चाहिए, राखी पे। ये त्योहार ऐसे होते हैं भाइयों के कि अलग नहीं।
ये इसमें बहनों के लिए टाइम निकालना चाहिए।
हाँ थोड़ा सा। <laughs> तो चलिए अब इनकी राखी वाखी हो चुकी है बच्चों की।
अब मम्मी जाएंगी राखी बांधने।
अब मैं राखी जी बांधने जाती हूँ अब, क्योंकि मैं तैयार हो लेती हूँ। अभी मैं ऐसे ही घूम रही हूँ और मैं पाँच मिनट में तैयार हो जाऊँगी, कुछ नहीं साड़ी पहननी है मुझे। और इधर बाबूजी को भी राखी बांधेगी प्रिया, तो बाबूजी के राखी बांध रही है। और क्योंकि हर बार ना प्रिया ही बांधती है, क्योंकि होता है ना कि हाथ खाली नहीं छोड़ते, और वैसे भी मतलब जो नातिन होती हैं वो बांध सकती हैं राखी, ऐसा कुछ नहीं, राखी तो कोई भी बांध सकता है, क्योंकि खाली नहीं छोड़ते हाथ को। और मम्मी बाबूजी के राखी बंधवाने के बाद ना मैं भी राखी बंधवा लूँगी, क्योंकि बुआ जो दीदी की राखी आ गई है ना, तो उन राखियों को मैं प्रिया से ही बंधवा लूँगी, क्योंकि जब राखी पहुँच गई है हमारे पास तो हम बांधेंगे उनको। और मैंने भी अपनी राखी भिजवा दी है अपने भाई के लिए, वो आने वाला था वैसे, लेकिन ऐसे हो जाता है ना कुछ काम में लग जाते हैं तो नहीं आ पाते, तो मैंने ना भिजवा दी थी भाई के लिए राखी भिजवा दी थी। और ये दीदी ने ना थोड़ी फैंसी वाली राखी भेजी है, लटकने वाली, <laughs> तो मैं वही दिखा रही थी बांध के। मैंने कहा इसको ना काम करो तो फिर काम में तो ऐसे ही हो जाती है ना ये वाली राखियाँ, थोड़ी देर तो अच्छी लगती हैं, और लेकिन सिंपल वाली जो होती है ना वो बंधी रहती है। <laughs> तो देखो इस तरीके की राखी है, मैं दिखा रही हूँ। और मैंने देखो दीदियों की राखी बंधवा ली।
Happy Rakshabandhan to my beautiful sister in law.
Happy Rakshabandhan my sweetheart, मेरी बहन।
Thank you Didi for this beautiful rakhi. देखो Thank you.
गई मैं भाई के घर, तो सबसे पहली राखी मैं भाई के बांधूंगी। बहुत इमोशनल वाला टाइम था, मैं बहुत रोई आज सुबह भी, मैं बहुत रोई, मतलब इतना याद कर रही थी उनको सुबह सुबह, जैसे कि वो उनको ना शाम से ही फ़ोन करना शुरू कर देते थे कि कितने बजे आएगी, तो वही चीज़ ना मुझे बार बार याद आ रही थी। बच्चे भी याद कर रहे थे, मामा ना कितनी बार फ़ोन करते थे सुबह सुबह, कितनी देर में आएगी, क्या करेगी। तो वही फिर मैं बाकी बच्चों के राखी बांध दूँगी। और बहुत मतलब सुबह भी मैंने जैसे भाभी ने फ़ोन किया ना, उस समय भी मैं बहुत रोई, फ़ोन पर बहुत रोए हम दोनों। और मैं अभी भी इसी वजह से शांत हो के ना बिल्कुल राखी बांध रही हूँ, क्योंकि अभी भी अगर मैं भाभी की तरफ देखूँगी तो मुझे बहुत तेज़ रोना आ जाएगा। तो इस वजह से ना मैं बहुत शांति से राखी बांध रही थी, क्योंकि सुबह सुबह ही मैं हम दोनों बहुत रो लिए थे फ़ोन पर, क्योंकि भाभी ने जब फ़ोन किया ना कि कितने देर में आ रही हो, और वो सबसे बड़ी बात ना भैया के नंबर से ही किया, तो एकदम ना प्रिया बोली मम्मी मामा का फ़ोन है, तो एकदम ऐसा हो गया ना मैंने कि मामा कितनी बार फ़ोन करते थे। तो उधर ना मैं अपने भतीजों के भी राखी बांध दूँगी एक एक करके ना। लेकिन ये समय ना बहुत बुरा लगता है, बहुत ज़्यादा बुरा लगता है कि मैं भाई के सामने आती थी तो बहुत खुशी वाला टाइम हुआ करता था कि भाई भाई है राखी बांध रही हूँ, लेकिन इस बार बहुत बुरा लग रहा है, भाई के बिना ना अच्छा नहीं लग रहा। लेकिन देखो ये कुछ भी नहीं होता, मतलब हर सर सब काम होते हैं, क्योंकि ज़िंदगी है आगे बढ़ती है, कुछ भी काम नहीं रुक जाता, खाना नहीं रुकता, कुछ भी नहीं रुकता, किसी के जाने से ना ज़िंदगी नहीं रुकती बिल्कुल भी। और उसके बाद में ये प्रांशु के राखी बांधेगी जो मेरी भतीजी है ना, तो ये भी राखी बांधेगी सबके भाइयों के अपने, और इसको भी राखी बांधेगी। तो इसी तरीके से ये त्यौहार एक बहुत अच्छा त्यौहार है, और भाइयों की मतलब हर बहन अपने भाइयों के लिए बहुत ज़्यादा प्रार्थना करती है लंबी उम्र के लिए, क्योंकि राखी बांधती है तो लंबी उम्र के लिए। लेकिन मुझे इस बार बहुत बुरा लग रहा है, मतलब भाई ये और बोलते थे ना कि तेरी राखी है जब तक कुछ नहीं हो सकता, तो वो चीज़ें ना मेरे को याद आ जाती हैं। फिर भाभी ने ना खाना लगा दिया था सबके लिए, बच्चों के लिए खाना लगा दिया था पहले। और प्रांशु ना सबसे राम राम बोल रहा है, लेकिन यहाँ पे ना फ़ैन की आवाज़ आ रही थी तो मैंने मुझे ना म्यूट करना पड़ा ये। तो ये बच्चे शैतानी कर रहे थे और खाना भी आ चुका है। तो वही मैं बोल रही थी कुछ भी नहीं रुक जाता, खाना भी खाते हैं, सब कुछ खाते हैं, लेकिन एक वो चीज़ होती है ना वो दिमाग से नहीं निकलती है, हर समय वो चीज़ें और वो तो हमेशा रहेंगी, जो यादें हैं ना वो हमेशा रहती हैं। और उसके बाद में मैं भी खाना खा लूँगी, मेरा भी लगा दिया है भाभी ने, और भाभी को भी बिठाऊँगी साथ में, क्योंकि साथ में जब खा लेते हैं ना खाना तो अच्छा भी लगता है। और खाना वाना खाने के बाद में मैं भाभी के घर से ना जल्दी आ गई थी और यहाँ पर देखा मैंने कि भाई आ गया है मेरा, जो कि मुझे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि भाई आ जाएगा, लेकिन अचानक से राखी बंधवाने के लिए मेरा भाई आ गया। मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि एक भाई आ नहीं पाया था और दूसरा भाई आ गया तो ऐसा लगता ना, अच्छा लगता है कि कोई तो आ गए, चलो राखी बंधवाने के लिए। बहुत ही अच्छा लगा मुझे, बहुत खुशी हुई कि क्या बोलते हैं ना, जिस चीज़ की उम्मीद ना हो और वो हो जाए तो फिर बहुत अच्छा लगता है। क्योंकि वहाँ से भी मैं जल्दी आ गई थी, क्योंकि एक आध जो हमारे पड़ोस में दीदी वगैरह ना वो राखी बांधने के लिए आती हैं तो फिर अच्छा नहीं लगता घर पे कोई ना हो, तो मैं जल्दी आ गई थी राखी बांध कर। और चलिए तो फिर ये हमारी भी राखी पूरी हुई और इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करूँगी। आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो मिलती हूँ एक अच्छी सी वीडियो।